मान लो कि ये आपका क्लाइंट है और आपसे उसने कहा कि हाँ ग्राफिक तो ठीक है, आप ग्राफिक तो बहुत सारा आप दे ही रहे हो, मुझे कुछ वीडियोस भी चाहिए। तो बात वीडियो की जैसे ही आती है ना, हम सब घबरा जाते हैं, यार वीडियो शूट करना पड़ेगा, मेरा तो काम ग्राफिक का है। लेकिन गाइज ऐसा नहीं है, वीडियो शूट करना बहुत ईजी है। और इस वीडियो में मैं आपको वही बताऊंगा कि आपको डीएसएलआर कैमरा की जरूरत नहीं है, आप अपने फ़ोन से भी बहुत अच्छा वीडियो शूट कर सकते हो। जस्ट थोड़ा सा दिमाग, थोड़ी सी टेक्नोलॉजी और थोड़ा सा क्रिएटिविटी लगानी है, आपके पास बढ़िया वीडियो बन सकता है। तो गाइस सबसे पहले आप ये वीडियो देखो जो अभी अभी मैंने बनाया है और मैंने इसको फ़ोन से शूट किया है। आप चाहो तो फ़ोन से भी कर सकते हो, चाहो तो आप डीएसएलआर कैमरा से भी कर सकते हो। पहले वीडियो देखो, फिर मैं इसके प्रोसेस पे चलते हैं, कैसे प्लान करना है और कितना ईजी है इस टाइप का वीडियो बनाना। सबसे पहले ये आप वीडियो देखो। अब हम बात करेंगे कि इस टाइप के वीडियो कैसे प्लान करें, कैसे एडिट करें और कैसे फाइनल आपको प्रोडक्ट डिलीवर करना है। तो सबसे पहला पॉइंट जो है वो है कि आप किस चीज़ से शूट कर रहे हो। अगर आप डीएसएलआर से शूट कर रहे हो तो क्वालिटी वैसी अच्छी आती है, उसमें ज़्यादा कुछ आपको करने की जरूरत है नहीं, ठीक है। मान लो कि आप फ़ोन से शूट कर रहे हो, आपके पास फ़ोन है और फ़ोन से शूट कर रहे हो। तो गाइस फ़ोन से शूट करने के लिए एक ऐप आता है जो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। उस ऐप का नाम है फिल्मिक प्रो। वैसे बहुत सारे ऐप आते हैं, लेकिन फिल्मिक प्रो मुझे सबसे बेस्ट और इंडस्ट्री में समझो नंबर वन पे ये ऐप चलता है। ऑफकोर्स ये फ्री ऐप नहीं है, ये पेड है, लेकिन हाँ बहुत सही ऐप है ये। तो आप चाहो तो इसको ट्राई कर सकते हो, नहीं तो आप नॉर्मल भी शूट कर सकते हो। और जरूरत नहीं है कि आपको उस ऐप के थ्रू ही आप शूट कर सकते हो। इस वीडियो में हमने नॉर्मल शूट किया है। सबसे पहला पॉइंट आता है प्लानिंग, कि आपको इस टाइप के वीडियो को प्लान कैसे करना है। तो आज तक आपने बहुत सारे फिल्म मेकिंग के ट्यूटोरियल्स, फिल्म मेकिंग के वीडियोस देखा होगा, लेकिन जैसे मैंने आप सबके लिए ग्राफिक डिज़ाइन ईजी बना दिया है, उसी तरीके से मैं आपके लिए वीडियो शूटिंग भी ईजी बनाने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम यहाँ पे स्टोरी डिस्कस करते हैं, फिर हम इसका फ्रेमवर्क बनाएंगे कि हमें कैसे शूट करना है, जिसको आप स्टोरी बोर्ड भी बोल सकते हो। लेकिन स्टोरी बोर्ड हम आगे बात करेंगे, अभी मैं फ्रेम वाइज आपको समझा रहा हूँ कि कैसे आप समझ सकते हो कि हाँ इस टाइप के शॉट कैसे आते हैं।
तो गाइस हमारे पास जो प्रोडक्ट है ये है पोर्टेबल स्पीकर, ठीक है। तो जब भी आप ग्राफिक बनाते हो या कोई भी चीज़ बनाते हो तो आप किसी ऑडियंस को टारगेट करते हो कि हाँ मेरा टारगेट ऑडियंस ये है। सेम इसी तरीके से इस स्टोरी में हम टारगेट करेंगे पैशन को। हमारा जो मेन वर्ड होगा पैशन, ठीक। जिससे मैं बाहर कहीं जाता हूँ तो बहुत सारे लोग ना इस पोर्टेबल स्पीकर लगा के वहाँ पे डांस के प्रैक्टिस कर रहे होते हैं, पार्क में या हौज़ खास में, बहुत जगह इस टाइप के लोग प्रैक्टिस करते हैं। तो गाइस मैंने सोचा कि ये बहुत सिंपल सा ऐड बनाते हैं। तो गाइस सिंपल से एक स्टोरी है कि वहाँ पे एक लीड कैरेक्टर है जिसको डांस का शौक है और वो स्पीकर लेते हैं और बहुत ही पीसफुल, बहुत ही शांत जगह पर जाकर अपना प्रैक्टिस करते हैं। सिंपल स्टोरी है। अब इसको प्लान कैसे करना है वो मैं आपको यहाँ बताता हूँ। हम तीन फेज में चलेंगे, first planning, second shoot and third में आपका एडिटिंग। तो गाइस सबसे फर्स्ट प्लान में चलते हैं शूट। इसके लिए मैं फोटोशॉप में जा रहा हूँ। हाँ, फोटोशॉप में, इसका फोटोशॉप से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन मैं आपको बहुत अच्छा ट्रिक बता रहा हूँ जिससे आपका जो काम है बहुत ईजी हो जाएगा। तो गाइस ये जो मैं पॉइंट बता रहा हूँ ये बहुत ध्यान से सुनना, ये सीखने के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो गाइस जैसे हर चीज़ सीखने का एक तरीका होता है, एक बहुत ही ट्रिक होता है, इसी तरीके से वीडियो शूट करने का भी एक ट्रिक है जो मैं आप लोगों को ये बता रहा हूँ। दो चीज़ें वीडियो शूटिंग में मायने रखती है, फर्स्ट फ्रेम एंड सेकंड आपका कैमरा मूवमेंट। ये दो चीज़ पे आप बस आपको ध्यान रखना है, बाकी चीज़ें अपने आप हो जाएंगी, ठीक। तो फ्रेम बेसिकली चार या पांच टाइप के होते हैं। मैं यहाँ पे चारों फ्रेम यहाँ मैं यहाँ पे ये कर देता हूँ। मान लो ये अपना एक फ्रेम है जो है अल्ट्रा वाइड एंगल, ठीक है। उसके नीचे ये दूसरा फ्रेम आता है जो है आपका वाइड एंगल, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे तीसरा फ्रेम आता है जो है आपका मिड एंगल, मीडियम, ठीक है। उसके बाद चौथा फ्रेम आता है जो है आपका क्लोज। उसके बाद पांचवा फ्रेम आता है जो है आपका अल्ट्रा क्लोज, क्लोजअप, ठीक है। ये बेसिकली पांच टाइप के फ्रेम होते हैं। और इसी तरीके से कैमरा मूवमेंट आते हैं। तो कैमरा मूवमेंट आपको गूगल पे सर्च कर लेना या यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस है उसका आप देख लेना। तो मैं यहाँ पे सर्च कर रहा हूँ कैमरा मूवमेंट। तो कैमरा मूवमेंट में आप यहाँ पे बहुत सारे कैमरा मूवमेंट देख सकते हो। ये देखो बहुत सारे यहाँ पे मिल जाएगा आपको। तो हम यहाँ पे इसको भी लेके यहाँ पे आ जाते हैं। तो मैं इसको जूम कर रहा हूँ थोड़ा सा दिखाने के लिए। तो ये कुछ कैमरा मूवमेंट होते हैं, डॉली है ना, पैन, टिल्ट और रोल, ये बहुत सारे टाइप के कैमरा मूवमेंट होते हैं। तो ये जो कैमरा मूवमेंट है आपको याद रखना है कि मुझे किस समय कौन सा कैमरा मूवमेंट चाहिए, ठीक। अब जो यहाँ पे फर्स्ट शॉट होता है वाइड एंगल शॉट, वो वो बेसिकली एस्टेब्लिश शॉट होता है कि आपको एस्टेब्लिश करना है कि आपका कैरेक्टर है कहाँ पे, लोकेशन क्या है या एरिया क्या है, वो दिखाने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप यहाँ पे आप मैथ वाला फार्मूला फॉलो करो। बहुत अलग ट्रिक बता रहा हूँ और बहुत अच्छे तरीके से आपको समझ आ जाएगा। और अगर जरूरी नहीं है कि आप यहाँ पे सारा फ्रेम ले सकते हो, आप यहाँ पे कुछ फ्रेम भी यहाँ पे ले सकते हो। तो मैं यहाँ पे फर्स्ट जो अल्ट्रा वाइड है वो मैं यहाँ पे हटा रहा हूँ, ठीक है, और एक्सट्रीम यहाँ पे हटा रहा हूँ, और तीन मैंने यहाँ पे फ्रेम मैंने यहाँ पे लिया, तीन फ्रेम, ठीक है। और इसको मैं यहाँ पे नंबर डाल देता हूँ वन, मैंने यहाँ पे डाल दिया वन, और इसको लिख देता है टू, और इसको हम कर देते हैं थ्री। आप इसको मैथ या फिर एक रिदम की तरह इसको आप याद कर सकते हो, बहुत ही सिंपल है। One two three three two one या two three one three two one, इस तरीके से आप इसको याद कर सकते हो और इसी तरीके से आपको फ्रेम भी शूट करना है। तो मान लो कि ये ये रहा आपका फर्स्ट फ्रेम, इस तरीके से आपका चल रहा है। तो पहले आया आपका वाइट, उसके बाद मिड, उसके बाद क्लोज, उसके बाद फिर से आ जाएगा wide mid close, wide mid close. इसी तरीके से आप प्लान कर सकते हो। ये बहुत ईजी तरीका बता रहा हूँ मैं, और इस तरीका शायद आपने पहले कभी नहीं देखा होगा, लेकिन ये हंड्रेड परसेंट वर्क करता है। आज तक मैंने अपने वीडियो में मैंने आपको वही तरीका बताया है जो आप उसको रियल लाइफ में वो काम करता है। आप ये तरीका को फॉलो करो। तो हमने यहाँ पे क्या किया, तीन यहाँ पे फ्रेम बना लिए, वाइड हो गया, मिड हो गया और क्लोज हो गया। फिर से फिर से आप इसको चाहो तो घुमा सकते हो, फिर से आप ले फिर से आप यहाँ पे ले सकते हो वाइड, है ना, और चाहो तो वाइड के बाद आप क्लोज भी डाल सकते हो, लेकिन पहला जो है वो इस इसी तरीके से जाना चाहिए, वन टू थ्री। उसके बाद आप कैसे भी कर सकते हो, उसके बाद आ सकता है आपका वन, उसके बाद यहाँ पे देख रहे हो वन आ गया, उसके बाद यहाँ पे थ्री आ गया। लेकिन पहला जो है वो आप इसी तरीके से रखो, वाइड मिड एंड क्लोज, और ये आपका रिदम बन गया। यहाँ पे देख रहे हो आप यहाँ पे रिदम बना सकते हो। और फिर आपका नेक्स्ट शॉट आ जाएगा आपका मिड, तो ये आ गया नंबर टू, तो ये आपका आ गया नंबर टू। तो ये आपके कुछ फ्रेम है जो आपको याद रखना है। वाइड क्या होता है, मिड क्या होता है, समझाने की जरूरत नहीं, आप सबको ऑलरेडी पता है। दूर से शॉट लेते हैं जिसमें सब्जेक्ट और आपका जो इन्वायरमेंट है दोनों दिख रहा है, तो वाइड, मिड उसी का थोड़ा सा मिड, और जो और जो क्लोज हुआ तो उसका क्लोज शॉट होते हैं, उस तरीके से आप वहाँ पे प्लान कर सकते हो, ठीक है। तो ये कुछ यहाँ पर रिदम है और इसी तरीके से आपको शूट करना है। अब यहाँ पे आप कैमरा मूवमेंट भी ऐड कर सकते हो अपने लिए। अगर आपकी मेमोरी बहुत अच्छी है तो आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, नहीं तो आप कैमरा मूवमेंट भी यहाँ पे आप लिख सकते हो। तो मान लो कि मैं फर्स्ट जो टिल्ट वाला जो शॉट होता है मैं यहाँ पे फर्स्ट यहाँ पे डाल रहा हूँ, तो अपना जो वाइड में मान लो मैं टिल्ट शॉट लगाऊंगा, ठीक है। तो मैं इस तरीके से लिख के और प्रिंट निकाल के आप यहाँ पे लेके जा सकते हो, ठीक है। दूसरा जो है क्लोज में आप चाहो तो पेन वाला डाल सकते हो, है ना। यहाँ पे मैंने ओके किया। अब यहाँ पे क्लोज है, क्लोज में मैं पेन वाला यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से आप शॉर्ट प्लान कर सकते हो कि मैं मुझे जो फर्स्ट फ्रेम है मैं वहाँ पर टिल्ट होना चाहिए या क्या होना चाहिए, इस तरीके से आप प्लान कर सकते हो। जब प्लान हो जाए तो इसका प्रिंट निकाल लो, अगर बहुत ईजी रहेगा। जितने फ्रेम है सबका आप प्रिंट निकाल लो। सीखने के लिए जो फ्रेम का स्टोरी बोर्ड होता है वो बहुत अमेजिंग होता है। अब जो भी आपने प्लान किया है उसी के सेम अकॉर्डिंग आप वहाँ पर शूट कर लो। वाइड में ऑलरेडी यहाँ पे आपने प्लान किया हो कि कैमरा नीचे से ऊपर की तरफ वहाँ पर जाएगा, और ये सेम जो मैंने यहाँ पर शूट किया है वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि हमने क्या शूट किया है। अब यहाँ पे इसके अंदर आप बहुत सारे फोल्डर बना लो। जैसे मान लो आपने फोल्डर बना लिया वाइड शॉट, ठीक है। जो आपने प्लान किया है सेम नाम का आप यहाँ पे फोल्डर बना लो, वाइड मिड एंड क्लोज, इसमें आपको एडिट करना बहुत ईजी हो जाएगा। जैसा कि मैंने आपको बताया कि फर्स्ट शॉट हमने प्लान किया था वाइड एंगल शॉट रहेगा और टिल्ट यहाँ पे कैमरा मूवमेंट होगा, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे शूट किया हुआ जो है वो अभी मैं आपको दिखाता हूँ। पहला शॉट है जिसको हम सीधा लेके चलते हैं, वाइड के अंदर इसको ट्रांसफ़र कर देते हैं, ठीक है। और ये इस तरीके से ये देखो, ये हो गया आपका फर्स्ट शॉट, ठीक है। और थोड़ा सा ही आपको चाहिए, देख लो ये आ गया हमने जो हमने प्लान किया था कि थोड़ा वाइड रहेगा और हम कैमरा को ऊपर से नीचे की तरफ लेके जाएंगे, जो हमने यहाँ पे प्लान किया हुआ था, ठीक।
Ready.
अब आपको सेम उसी तरीके से जो हमने रिदम फॉलो किया था, one two three three two one, जो भी आप रिदम बनाते हो ये टोटली आपका रिदम है, ये नहीं कि आपको यही फॉलो करना है। वन टू थ्री से आप स्टार्ट करो, फिर आप अपना रिदम बना लो, जो भी आपको रिदम चाहिए, one two three three two one two one three, कुछ भी आप कर लो, ये आपका रिदम हो जाएगा। लेकिन ये जो रिदम है वो आपका सेम रहना चाहिए, ये देखने में बहुत बढ़िया लगता है। और जिस तरीके से मैंने ग्राफिक को डिकोड कर करके आपको चीज़ें बताया, इस तरीके से वीडियो को डिकोड करके एक से एक चीज़ बताने वाला हूँ। बस आप तैयार हो जाओ, आपकी जो क्रिएटिविटी पावर है वो बढ़ने वाली है। तो जैसा हमने फर्स्ट शॉट प्लान किया था उसी तरीके से सारे शॉट प्लान के मुताबिक है, जैसा हमने प्लान किया था वैसा ही हमने शूट किया है। वहाँ जाके सोचना नहीं पड़ रहा था कि हाँ अरे यार क्या कैसा ले, कौन सा एंगल है, क्या ले, वैसा नहीं। हमने यहाँ पे एकदम प्लान करके ले गए थे, सेम हमने वही शॉट यहाँ पे किया है। अब जो हमारा फर्स्ट फ्रेम है वाइड वाला, हम जो हमने प्लान किया था, हम वाइड को सीधा यहाँ लेके आएंगे, ठीक है, कीप कर देंगे। और इसमें देखो कि आपको कौन सा चाहिए, तो मान लो आपको
Ready.
यहाँ से मान लो हमें चाहिए, ठीक है, मान लो ये से हमें यहाँ से हमें चाहिए, ठीक है, ये वाला शॉट हमें चाहिए, ठीक है। तो इसके सीधा हमने इरेजर लिया और इसको किया थोड़ा पीछे से, हमने इसको किया कट, ठीक है, इसको कर दिया कट, और उसके बाद ये यहाँ तक आ गया और यहाँ से हमने इसको कर दिया कट, ठीक है। और जो हमारा मेन शॉट है, जो हमारा मेन शॉट है वो हमारे पास इतना शॉट आ गया। अब क्या करो, इसको स्लो मोशन कर दो। स्लो मोशन में चीज़ें और अच्छी लगती है और खासकर इस टाइप के ऐड के लिए स्लो मोशन सबसे बढ़िया है। तो इसको हम स्लो कर रहे हैं, तो राइट क्लिक किया, यहाँ पे इस फुटेज पे राइट क्लिक और राइट क्लिक करके स्पीड एंड ड्यूरेशन, और यहाँ पे मैं कर देता हूँ अराउंड फिफ्टी। सिक्सटी में किया था तो हम इसको चार फोर एक्स तक हम स्लो कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे इसको प्ले करके दिखाता हूँ, ठीक है, पहला शॉट ये सही है। अब उसके बाद हम चलते हैं सेकंड शॉट पे, जो कि हमने यहाँ पे शूट किया था मिड। अब गाइज यहाँ पे आती है स्टोरी टेलिंग भी एक चीज़ है कि भाई स्टोरी भी दिखना चाहिए। तो हमारा ऐड जो है पोर्टेबल स्पीकर का ऐड था, तो हमने यहाँ पे मॉडल दिखा दिया। अब सेकंड शॉट जो आना चाहिए कायदे से वो स्पीकर के साथ यहाँ पे आना चाहिए, और हमने यहाँ पे वही किया है। तो हम चलते हैं सीधा सेकंड शॉट पे कि देखते हैं हमारे पास कौन सा शॉट है। तो मान लो ये रहा हमारा सेकंड, ठीक है, तो इसको हम वाइड से सीधा लेके चलते हैं, इसको हम मिड में, तो ये रहा अपना मिड में आ गया। अब इसको सीधा लेके चलते हैं यहाँ पे, है ना, ड्रैग ड्रॉप, और इसमें देख लो कहाँ से आपको चाहिए। मान लो हम यहाँ पे लेके चलते हैं और हल्का सा यहाँ लेके चलते हैं, और इसको हमने यहाँ पे कर दिया कट, और इसको भी सेम उसी तरीके से स्लो मोशन कर देंगे फिफ्टी, ठीक है। और ये अपने पास ये आ गया फर्स्ट शॉट। और अब यहाँ पे देखो मूवमेंट, यहाँ पे पैर उसने पैर उठाया और यहाँ पे भी हमें उसी मूवमेंट से मैच कराना पड़ेगा और इसको हमने यहाँ पे लगा दिया। तो कुछ इस तरीके से लग रहा है। जब इसको आप प्ले करोगे तो कुछ ऐसा लग रहा है, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे थर्ड शॉट लेंगे, जैसा जैसा हमने प्लान किया है वैसा आप इसको यहाँ पे देखो, जैसे हमने यहाँ फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हो अब यहाँ पे एक स्टोरी बहुत अच्छे तरीके से बन रही है। तो जैसा आपने प्लान किया है सेम टू सेम आपको उसी तरीके से करना होगा, स्टार्टिंग टू एंड आपको सारा कुछ प्लान करना है कि हाँ स्टार्टिंग में अगर नंबर वन है तो स्टार्टिंग में नंबर वन रहेगा और एंड में भी अगर आपने नंबर वन दिया है तो एंड में भी आपको नंबर वन ही रखना पड़ेगा। नंबर वन मतलब जो हमने यहाँ पे प्लान किया था फोटोशॉप में, यहाँ पे जो आप देख सकते हो नंबर वन मतलब वाइड, नंबर टू मतलब मिड और थ्री मतलब क्लोज। अब बात आती है color grade करने की, तो उसका भी मैं आपको बहुत अच्छा एक तरीका बता रहा हूँ, ठीक है। डीएसएलआर कैमरा का color grading बहुत ईजी है, वो तो हो जाता है, लेकिन फ़ोन का जो color grading सिस्टम है वो थोड़ा सा मुश्किल है, तो इसका भी एक ट्रिक है। तो गाइस सबसे पहला काम आपको क्या करना है कि आपको जो फुटेज है उसको लॉग में यानी कि रॉ में उसको कन्वर्ट करना है। अभी जो आप फुटेज देख रहे हो ये फ़ोन से निकला हुआ डायरेक्ट कलर है, इसमें सब कुछ कलर फ़ोन ने अपने हिसाब से ऑप्टिमाइज़ किया है। आपको इसको करना क्या है कि आपको इसको लॉग में कन्वर्ट करना है। उसके लिए लॉग के बहुत सारे लट्स आते हैं और एक लट्स मैं आप लोगों को यहाँ पे ऑलरेडी दे रहा हूँ। आप यहाँ पे सिंपली जाओगे तो आपको बहुत सारे लट्स मिल जाएंगे। तो अगर आप गूगल पे सर्च करोगे R E C seven zero nine two log LUT, तो आपको बहुत सारे यहाँ पे लट्स मिल जाएंगे और कहीं से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हो, है ना। यहाँ पे देख लो, आप कहीं से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि आपको जो नॉर्मल फुटेज है उसको वो रॉ में कन्वर्ट कर देगा। मैंने यहाँ फर्स्ट लिंक क्लिक किया और मैंने यहाँ पे उसको डाउनलोड यहाँ पे कर लिया, मान लो, ठीक है। ये डाउनलोड हो रहा है, इसको पहले डाउनलोड हो जाने दो, फिर मैं आपको इसको दिखाता हूँ कि ये चीज़ें है क्या। तो लॉग कर, तो ये जो लॉग, ओके, तो क्या ये जो लॉग लट कन्वर्टर करता क्या है कि आपका फुटेज को ना बहुत डल कर देगा, सारे कलर इसमें से हटा देंगे, फिर आप अपने हिसाब से उसमें कलर डाल सकते हो। अगर अभी आप इसमें कलर डालोगे तो शायद वो उतना अच्छा नहीं लगे, लेकिन लॉग में जब आप, लेकिन लॉग करने के बाद जब इसमें कलर डालोगे तो, तो उसके बाद ये बहुत बढ़िया लगेगा, ठीक है। तो वो मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से अप्लाई करते हैं। लॉग अप्लाई करने के लिए आपको सीधा जाना पड़ेगा एडिटिंग टैब से निकल के कलर टैब में, ठीक है। और ये रहा अपने पास कलर टैब, और ये सारी चीज़ भी इस, इस सब पे भी हम आगे बात करेंगे, लेकिन अभी ये इस सब पे भी हम आगे बात करेंगे। तो ये रहा अपना, तो ये रहा अपना कलर टैब। अभी मैं बहुत ईजी ईजी ट्रिक आपको बता रहा हूँ, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो सबसे पहले उसको डाउनलोड हो जाने दो जो हमने अभी भी डाउनलोड किया है।
वो डाउनलोड हो चुका है, जो हमें हम जो हमने अभी भी यहाँ फ्री में डाउनलोड किया। ये फ्री में आपको कहीं पे भी मिल जाएगा, ठीक है। आपको जस्ट इसको एक्सट्रैक्ट करना है और यहाँ पे क्यूब फाइल में आपको जाना है और यहाँ पे आपको देख लेना है कि आप में किस में ये सेट होगा। तो ये जो जेनरिक वाला है ये बहुत अच्छे तरीके से सेट हो जाता है, ठीक है। मैं यहाँ पे डेस्कटॉप पे इसको एक्सपोर्ट कर रहा हूँ और यहाँ पे इसको मैं सीधा Premiere Pro में दोबारा चल रहे हैं और सेकंड वाला जो क्रिएटिव टैब है वहाँ पे जाके और यहाँ ब्राउज़ कर रहे हैं, बस लट जैसे इसको क्लिक करोगे ये देखो कितना डल हो गया। ये आपकी जो इमेज है इसे सारे कलर इसने निकाल दिया। तो ये अब ऐसा हो गया जैसे कि आपको डीएसएलआर कैमरे से लॉग फुटेज मिलती है, ये सेम उस तरीके से हो गया। हमने यहाँ पे जितने भी कलर फ़ोन में डाले थे सब हटा दिया है। अब ये रॉ है, एकदम रॉ इमेज है। इसके बाद आप इस पर कलर करो बहुत अच्छे तरीके से। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले एक आपको उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अगर आप नया वाला Premiere Pro यूज़ करते हो तो यहाँ पे एक और लुमेट्री टैब यहाँ पे डाल सकते हो। तो हमने यहाँ पे एक और डाला। सबसे पहले मैं यहाँ पे सेचुरेशन इसका इंक्रीज़ कर रहा हूँ हल्का सा, ठीक है। और उसके बाद में मैं क्या कर रहा हूँ, सीधा कर्व में गए और कर्व में है एस कर्व बोलते हैं उसको, हमने यहाँ पे एस कर्व को यहाँ पे इंक्रीज़ कर दिया, ठीक है। उसके बाद मैं ब्लू पे जा रहा हूँ और ब्लू को मैं थोड़ा सा नीचे कर रहा हूँ, मैं इस टाइप का इफेक्ट डालना चाहता हूँ, तो ब्लू को मैंने थोड़ा सा कम किया। रेड पे गए और रेड को भी मैं हल्का सा कम कर रहा हूँ और नीचे से हल्का सा इंक्रीज़ कर रहा हूँ। तो देख रहे हो कितना बढ़िया यहाँ पे कलर इफेक्ट यहाँ पे बन रहा है, ये देख रहे हो कितना सही कलर इफेक्ट बन रहा है, ठीक। उसके बाद मैं यहाँ पे ब्राइटनेस पे और कॉन्ट्रास्ट पे जाऊँगा, हल्का सा कॉन्ट्रास्ट भी इंक्रीज़ कर दूंगा, ब्राइटनेस हल्का सा, और शैडो पार्ट को मैं थोड़ा सा कम करूँगा कि चीज़ें यहाँ पे। अब मैं सीधा जाऊँगा कर्व टैब के अंदर जाके और ह्यू एंड सेचुरेशन कर्व में जाके जो हमारा रेड है मैं चाहता हूँ रेड को थोड़ा इंक्रीज़ करना। तो ये देख लो यहाँ पे रेड पॉइंट है, तो हमने यहाँ पे क्लिक क्लिक वन क्लिक टू और यहाँ पे मैंने यहाँ पे रेड को बढ़ा दिया। आप देख सकते हो रेड कम हो रहा है और रेड ज़्यादा हो रहा है। रेड को हल्का सा मैंने बढ़ा दिया, तो रेड हमारा because हमारा प्रोडक्ट रेड है तो मैं चाहता हूँ प्रोडक्ट थोड़ा हाईलाइट हो, तो हमने यहाँ पे इसको बढ़ा दिया। तो अब ये कुछ इस टाइप से हो गया। अब मैं एडिटिंग टैब में आ जाता हूँ और मैं आपको यहाँ पे बिफोर एंड आफ्टर प्ले करके दिखा देता हूँ। पहले हमारा ऐसा था, फिर हमने सबसे पहले इसको लॉग में कन्वर्ट किया, ये ऐसा हो गया। फिर हमने इसको color grade कर दिया तो ये इस तरीके से ये हो गया। तो क्या ये सबसे सिंपल तरीका है color grade करने का, जो अभी अभी आपने यहाँ पे देखा। बहुत ईजी है, बहुत ज़्यादा ईजी है ये, ठीक है। सबसे पहले उसको लॉग में कन्वर्ट कर दो, फिर आप अपने हिसाब से उसमें कलर डाल दो। और लॉग का जो लट्स है वो आप गूगल से डाउनलोड कर सकते हो या फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन से भी आप उसको डाउनलोड कर सकते हो। अब जब आपकी पूरी चीज़ें सही हो जाए, जैसे आपने पूरी स्टोरी बना ली, फिर आपने कलर डाल दिए, अब बारी आती है म्यूजिक डालने की। तो म्यूजिक का टेस्ट आपका और हमारा डिफरेंट हो सकता है। बहुत सारे म्यूजिक फ्री में मिल जाते हैं, बहुत सारे म्यूजिक आप पेड परचेज भी कर सकते हो। तो टोटली डिपेंड करता है कि आपके प्रोजेक्ट का बजट कितना है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे पूरी की पूरी चीज़ यहाँ पे एडिट कर लिया है। अब मैं आपको इसको प्ले करके दिखाता हूँ।
अब जहाँ पे यहाँ पे डांस स्टार्ट होती है, मैं चाहता हूँ वहाँ पे म्यूजिक चेंज होके कोई एनर्जेटिक म्यूजिक आ जाए, तो हमने सेम यहाँ पे वही चीज़ किया है। तो ये लास्ट का शॉट है, ये बेसिकली हमारा शॉट नंबर थ्री है, क्लोजअप शॉट है। मैंने प्लान इस तरीके से किया हुआ है कि लास्ट में हमारा प्रोडक्ट दिख जाए, तो यहाँ पे ये प्रोडक्ट दिख रहा है। अब इसके बाद आपको ग्राफिक आती है तो इसमें आप यहाँ पे ग्राफिक ऐड कर सकते हो। देखो हमने यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे देख सकते हो ग्राफिक यहाँ पे ऐड किया हुआ है। इसको भी मैंने फोटोशॉप में ही डिज़ाइन किया है, क्योंकि आप भी इसको बहुत ईजी तरीके से डिज़ाइन कर सकते हो। इतना तो मैंने आपको सिखाई दिया है। अब जब ये ऐड करने के बाद में सारी चीज़ ऐड करने के बाद अब हम इसका फाइनल आउटपुट देखते हैं, जो कि ये है। जो भी मैंने आपको अभी तक सिखाया है वो खुद से डिकोड करके, खुद से सोच के आप लोगों को बताता हूँ कि आप उसको बहुत अच्छे तरीके से कर पाओ। पहली बार में आपको सक्सेस मिल जाए इस तरीके का मैं यहाँ पे काम करता हूँ। तो गाइज I hope इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा, और सिर्फ सीख के भूल मत जाओ, इसको ट्राई करो। ओके, तो गाइज अगर आप कुछ बनाते हो तो मुझे Instagram पे टैग करो, मैं वहाँ पे आप लोगों को फीडबैक दूंगा कि हाँ अब कहाँ पे आप चूक गए या कोई सा पार्ट अच्छा है या कौन सा पार्ट पे ज़्यादातर काम हो सकता है। ठीक है, ये बेसिक वीडियो था, आगे धमाल होने वाला है। एक से एक चीज़ मैं आपको लोगों को बताने वाला हूँ। बेसिक से एडवांस में जाएंगे, हम कैमरा को छोड़ के बड़े कैमरा भी यूज़ करेंगे, डीएसएलआर भी यूज़ करेंगे, सब कुछ यूज़ करेंगे। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।